तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये एमपी ऑनलाइन का पोर्टल है और जैसा कि आप सभी को मालूम है रिसेंटली मध्य प्रदेश एनएचएम के थ्रू स्टाफ नर्स की वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ की गई। कुल मिला के सभी पदों को यहाँ पे इंक्लूड करके अट्ठाईस सौ सतहत्तर इतने पदों पर ये रिक्रूटमेंट यहाँ पर जारी हुआ। इसमें मेल कैंडिडेट्स के लिए अलग से वैकेंसी है और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए इसमें अलग से वैकेंसी यहाँ पर आएँगी। तो महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें Bsc Nursing की पात्रता यहाँ पे रखी गई, Gnm के डिप्लोमा की यहाँ पे पात्रता रखी गई और मध्य प्रदेश Nursing काउंसिल में आप लोगों को इसमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। तो इसका वीडियो ऑलरेडी मैं यहाँ पे कवर कर चुका था। यदि आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा तो इसी वीडियो के नीचे जाना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको प्रोवाइड करा दी, आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दी थी कि MP NHM STAFF NURSE की जो 2023 की जो वैकेंसी अभी रिसेंटली यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, ये एमपी ऑनलाइन द्वारा, इनके द्वारा जो है ये आपकी परीक्षा यहाँ पे आयोजित यहाँ पे कराई जाएगी। 2023 का एग्ज़ाम एमपी ऑनलाइन के थ्रू आप लोगों का यहाँ पे होगा। तो दोस्तों आज का ये जो अपडेट है, जो इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी कि मध्य प्रदेश एनएचएम स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए जो इससे पहले स्टाफ नर्स का एग्ज़ाम हुआ था, तो बताना चाहता हूँ इससे पहले जो एमपी ऑनलाइन ने जो स्टाफ नर्स का जो एग्ज़ाम कराया था वो 2019 से 2020 की भर्ती थी। तो 2019 में टॉप 10 कैंडिडेट्स के कितने मार्क्स थे और कौन सी मेरिट रैंक पे कैंडिडेट को यहाँ पे सिलेक्शन मिला था, तो टॉप 10 कैंडिडेट्स के मार्क्स प्रूफ के साथ सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो दोस्तों पूरी जानकारी प्रूफ के साथ इसमें आपको यहाँ पे मिलेगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और मध्य प्रदेश एनएचएम स्टाफ नर्स कोई भी जानकारी, कोई भी अपडेट आपसे छूटना नहीं चाहिए। पहले से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। मध्य प्रदेश एनएचएम स्टाफ नर्स हर जानकारी आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले दोस्तों हमें 2019 में जो एमपी ऑनलाइन के थ्रू स्टाफ नर्स का एग्ज़ाम हुआ था, हमें सबसे पहले मेरिट लिस्ट तक पहुंचना है। तो मेरिट लिस्ट आपको कहाँ मिलेगी ये जानकारी प्रूफ के साथ मैं इसमें आपको यहाँ पे दे देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको एमपी ऑनलाइन का ये जो पोर्टल है M P online dot G O V dot in, तो इसको आपको गूगल पे सर्च कर लेना है। और जैसे आप लोग इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे, एमपी ऑनलाइन का ये पूरा होम पेज आपकी स्क्रीन पर नज़र आ जाएगा आपको। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है नागरिक सेवाएं, तो इस पर आप लोगों को एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए एक छोटी सी यहाँ पे जो है विंडो यहाँ पे जो है ये क्रिएट हो गई, ये ओपन हो गई। और फिर इसमें आपको आना है आवेदन वाले सेक्शन पे, इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये सारी जो है आपको सर्विसेज एमपी ऑनलाइन के थ्रू रहती हैं, यहाँ पे जानकारी आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आपको देखिए कहाँ आना होगा, यहाँ पे नीचे लिखा है एनएचएम, तो एनएचएम आपको यहाँ पे सर्च करना है। कहाँ पे आपको नीचे की तरफ यहाँ पे आपको दिया गया, थोड़ा और इसको मैं यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ा देता हूँ, स्क्रॉल कर देता हूँ।
तो यहाँ आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है एनएचएम। तो यहीं पे हम लोगों को यहाँ पे आना है और इस पे हम लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो इस पे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, आगे का पेज यहाँ पे जो है ओपन हो गया। तो पेज ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके से आपको ये इन्फॉर्मेशन नज़र आएगी। और देखिए 2019 का यदि आपको भर्ती का विज्ञापन चाहिए तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिया गया, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको 2019 का जो रिक्रूटमेंट था एमपी ऑनलाइन के थ्रू एग्जाम हुआ था, तो इसमें आप लोगों को यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है, इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा 2019 भर्ती का ये मैं आपको यहाँ पे बात कर रहा हूँ। यदि आपको मेरिट लिस्ट तक पहुँचना है तो बीच का ये जो ऑप्शन है देखिए यहाँ पे लिखा है, सॉरी शुरुआत का जो ऑप्शन है लिखा है आवश्यक सूचना, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इस मैंने यहाँ पे जैसे क्लिक किया नीचे की तरफ आपको यहाँ पे आना है, थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा है notification for recruitment in staff nurse 2019। तो 2019 का Staff nurse का जो रिक्रूटमेंट था इसकी जो मेरिट लिस्ट है कहाँ मिलेगी, संविदा Staff nurse पद के स्वास्थ्य केंद्र में आवंटन एवं पदस्थापना की जानकारी हेतु यहाँ क्लिक करें। तो लास्ट में यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया ये पीडीएफ फाइल ओपन हो गई। और एमपी ऑनलाइन की जो रिक्रूटमेंट्स यहाँ पे जो रहती है, सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पे ये लगती है कि ये पूरा फेयर काम करते हैं। जितने भी कैंडिडेट्स को सिलेक्शन मिलता है सबकी जो है लिस्ट यहाँ पे जारी करते हैं और ज़िले वाइज ये पूरी आपको लिस्ट की इन्फॉर्मेशन देते हैं। और साथ ही साथ एमपी ऑनलाइन में जो कैंडिडेट्स एग्ज़ाम देते हैं तो उनकी जो है क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट भी देते हैं और जो कैंडिडेट्स नॉट क्वालिफाइड है उनकी लिस्ट भी यहाँ पे देते हैं। तो ये एक फेयर तरीके की प्रोसेस रहती है, इससे मालूम चलता है कि ये कैंडिडेट क्वालिफाइड था और आगे के प्रोसेस में इसको यहाँ पे भेजा गया। जबकि सैम्स जो है ये इन्फॉर्मेशन जो है शेयर नहीं करता था, क्वालिफाइड और नॉन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट नहीं देता था, डायरेक्टली जो है सिलेक्शन की लिस्ट प्रोवाइड करता था और ये मालूम नहीं चल पाता था कि उस कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया भी है या फिर नहीं, या फिर डायरेक्टली लिस्ट में यहाँ पे उसका नाम आ गया। तो ये सारी जानकारी इससे पहले आपको देखने को नहीं मिलती थी, लेकिन इस बार जो है आपको अच्छी बात है एमपी ऑनलाइन के थ्रू जो है आपका ये रिक्रूटमेंट होगा। तो वो सब चीज़ें जो है आपको इसमें यहाँ पे नज़र आएंगी और ये काफ़ी अच्छी बात यहाँ पे आप लोगों के लिए रहेंगी। तो हमें क्या देखना है इस लिस्ट में, देखिए हमें ना यहाँ पे कैंडिडेट का रोल नंबर देखना है, ना कैंडिडेट का नाम देखना है, ना इसके पिता का नाम देखना है, ना उसकी डेट ऑफ बर्थ दे, देखनी है, ना उसको कौन सा ज़िला मिला है तो ये देखना है, और ना ही उसको कौन सा अलॉटमेंट मिला है ये भी देखना नहीं है। हमें सिर्फ जो है उसकी मेरिट रैंक और उसके स्कोर से मतलब है। तो मेरिट रैंक का कॉलम ये है और उसने कितने स्कोर प्राप्त किए तो ये आपको ये वाला कॉलम देखना है। तो टॉप टेन कैंडिडेट्स मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं, पहली रैंक जो कैंडिडेट यहाँ पे लेकर आया था उसके यहाँ पे कितने अंक थे।
तो दोस्तों देखिए इसी पीडीएफ फाइल में जो आप लोगों का दस, दसवें नंबर का पेज है, तो टेंथ नंबर का पेज है, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पहली मेरिट रैंक है कैंडिडेट की, और ये जो कैंडिडेट है इन्होंने 73 मार्क्स यहाँ पे कैंडिडेट ने ऑब्टेन किए हैं। और यहाँ पे देखिए इससे ज़्यादा भी जो है अंक आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि यही देखिए पहली मेरिट रैंक है। पहली मेरिट रैंक तिहत्तर नंबर और ये फीमेल कैंडिडेट ने यहाँ पे ऑब्टेन किए हैं। और ये जो है ओबीसी कैटेगरी में थी और इनको जो है सिलेक्शन अनरिजर्व कैटेगरी में यहाँ पे मिला है। तो ओबीसी कैटेगरी की ये कैंडिडेट थी और यहाँ पे तिहत्तर नंबर सबसे हाईएस्ट थे। और ये कब की बात मैं बोल रहा हूँ, 2019 भर्ती की ये बात मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ। अब दोस्तों क्या है 2023, तो आप लोगों को उसी हिसाब से आपको प्रिपरेशन करनी है। जब 2019 में कैंडिडेट ने तिहत्तर नंबर ऑब्टेन किए तो सोच लीजिए 2023 में कितना कंपटीशन है, कितने अंक इस बार आप लोगों को प्राप्त करने होंगे। तो ये पहली मेरिट रैंक थी, तो ये जानकारी मैंने आपको यहाँ पर दी। अब मैं आपको सेकंड मेरिट रैंक की ओर भी ले चलता हूँ। तो देखिए इसी के लिए आपको इसी पेज पे आपको जानकारी मिल जाएगी। ये देखिए सेकंड मेरिट रैंक यहाँ पे कैंडिडेट की है और यहाँ पे इस कैंडिडेट ने तिहत्तर नंबर यहाँ पे प्राप्त किए। और देखिए ये कैंडिडेट अनरिजर्व कैटेगरी में है और यहीं पे आपको यहाँ पे इसमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो पहले कैंडिडेट की इन्फॉर्मेशन दे दी, तिहत्तर नंबर है इनके भी, और दूसरे जो मेरिट रैंक है इनके भी यहाँ पे तिहत्तर नंबर हैं। अब मैं आपको तीसरे मेरिट रैंक की ओर भी ले चलता हूँ। तो यहाँ आप लोग अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं ये तीसरे रैंक है कैंडिडेट की, और यहाँ पे देखिए इस कैंडिडेट ने भी 72 अंक यहाँ पे प्राप्त किए और ये एलिजिबल थी, एससी कैटेगरी की थी, इनको सिलेक्शन अनरिजर्व कैटेगरी में मिला है। ऐसा क्यों होता है? देखिए जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स होते हैं, यदि मार्क्स अच्छे आ रहे हैं तो ये अनरिजर्व की सीट इन कैंडिडेट्स को अलॉट यहाँ पे हो जाती है। तो इस चीज़ का जो है बेनिफिट कैटेगरी कैंडिडेट्स को यहाँ पे देखने को मिलता है। जो, जो कैटेगरी कैंडिडेट की रहती है और मार्क्स यहाँ पे कैंडिडेट अच्छे लाता है तो वो अनरिजर्व की सीट को वहाँ पे उठाता है, अनरिजर्व में उसको वहाँ पे सिलेक्शन मिलता है। तो ये भी आपका ये जो है डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। इसके बाद फोर्थ वाला जो है मेरिट रैंक वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके बाद देखिए ये फोर्थ नंबर का है और यहाँ पे फोर्थ नंबर की मेरिट रैंक दी गई है। इस कैंडिडेट ने भी 72 अंक इसमें यहाँ पे प्राप्त किए। तो 72, 73, तो यही अंक जो है आपको अभी आपको देखने को मिले। फिफ्थ वाले की ओर भी मैं आपको ले चलता हूँ। तो यहाँ आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये फिफ्थ नंबर का कैंडिडेट है, फिफ्थ मेरिट रैंक, और इस कैंडिडेट ने 71 यहाँ पे अंक यहाँ पे प्राप्त किए। तो देखिए टॉप जो फाइव कैंडिडेट्स हैं इनके जो मार्क्स की जो रेंज है सिर्फ यहाँ पे 71 टू 73 इस रेंज में जो है टॉप फाइव कैंडिडेट्स यहाँ पे देखने को मिल गए। इसके बाद सिक्स्थ नंबर की ओर भी ले चलता हूँ।
तो यहाँ आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये सिक्स्थ नंबर की कैंडिडेट हैं और इन्होंने 71 अंक यहाँ पे प्राप्त किए और ये फीमेल कैंडिडेट है। तो ये सिक्स्थ नंबर की इन्फॉर्मेशन भी आपको मैंने दे दी। इसके बाद सेवेंथ की भी जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है ये सेवेंथ नंबर की कैंडिडेट है और सेवेंथ मेरिट रैंक है और इन कैंडिडेट के 71 यहाँ पे अंक हैं। तो 71 अंक और मेरिट रैंक सेवन, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल गई। इसके बाद एट्थ रैंक की ओर भी मैं आपको ले चलता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा है मेरिट रैंक एट, तो इनके जो है सेवेंटी अंक ये कैंडिडेट ने यहाँ पे ऑब्टेन किए। अब मैं आपको नाइन्थ नंबर के कैंडिडेट की ओर भी ले चलता हूँ, मेरिट रैंक नाइन्थ। तो यहाँ आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं नाइन्थ नंबर की जो मेरिट रैंक वाले जो कैंडिडेट हैं इन्होंने सेवेंटी मार्क्स यहाँ पे कैंडिडेट ने ऑब्टेन किए। तो 72 टू 73 इतने ही जो है टॉप नाइन कैंडिडेट्स। अब टॉप टेन कैंडिडेट्स भी दसवें नंबर का जो मेरिट रैंक वाला कैंडिडेट है तो वो भी आप लोग यहाँ पे देख लें। तो देखिए यहाँ पे लिखा है मेरिट रैंक टेन और यहाँ पे लिखा है सेवेंटी। तो देखिए ये सिंपल सी बात हमको यहाँ पे नज़र आई कि टॉप टेन जो कैंडिडेट्स हैं इन कैंडिडेट्स की जो मार्क्स की यहाँ पे जो रेंज है सिर्फ सत्तर से तिहत्तर। तो आप लोग देख सकते हैं सिर्फ तीन नंबरों के बीच ही दस कैंडिडेट यहाँ पे मिल गए और दस कैंडिडेट को यहाँ पे जो है अलॉटमेंट यहाँ पे मिल गया। तो समझ सकते हैं आप सभी लोग कि कंपटीशन कितना ज़्यादा हाई है। ये 2019 का ये डेटा मैंने आपको बताया। 2019 में एमपी ऑनलाइन की ये लास्ट वैकेंसी थी MP NHM staff nurse के थ्रू, एमपी एनएचएम के थ्रू Staff Nurse की वैकेंसी ये 2019 की एमपी ऑनलाइन का ये अंतिम यहाँ पे रिक्रूटमेंट था। और फिर 2019 के बाद I think यहाँ पे कोविड आ गया था, तो 2019 से 20 तो उसके बाद नहीं हुआ। फिर 21 वाला जो एग्ज़ाम आया वो 22 में आपको देखने को मिला। तो 21 में भी वैकेंसी आई थी, फिर 22 में भी वैकेंसी आई थी। तो वो सैम्स के थ्रू आपके एग्ज़ाम कंडक्ट कराए गए थे। तो आप लोगों ने देखा भी तो उनका हर्षल क्या हुआ, उनका अंजाम यहाँ पे क्या हुआ, तो ये सारी जानकारी आप लोगों को मालूम ही होगी। बाकी इस लिस्ट में सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको दे दी गई है। और देखिए ये लिस्ट तो यहाँ पे निकाली गई थी, ये मेरिट लिस्ट थी, और आप सभी को बताना चाहता हूँ इसकी वेटिंग लिस्ट भी जो है क्लियर कर दी गई थी। वेटिंग लिस्ट जो है आप लोगों की निकाल दी गई थी और वेटिंग के भी कैंडिडेट्स को भी जो है अलॉटमेंट दिया गया था। वो भी जानकारी आपको जो है लिस्ट के तौर पे मिल जाएगी, ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको डेटा उसमें मिल जाएगा।
तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी इसमें मैंने आप पे कवर की और आप सभी लोग जो है पूरी लिस्ट में इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। हाईएस्ट मार्क्स कौन से थे, लोएस्ट मार्क्स कैटेगरी वाइज कौन से थे, सारी जानकारी इसमें आपको आपको इसमें लिस्ट में मिल जाएगी। और लिस्ट कैसे डाउनलोड करनी है ये जानकारी भी मैंने आपको इस वीडियो में आपको बता दिया। चाहे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दें, कुछ भी जानकारी यदि आपको इस वीडियो से मिली है तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके पहले से रख लें, कोई भी information M P N H M staff nurse की भर्ती से ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। M P N H M staff nurse Madhya Pradesh स्वास्थ्य विभाग की हर अपडेट आगे भी पाते रहें। Thank you so much.